अंटिपीसी विंद्याचल का ऐसा राख जैनगर जुवाडी मोल के पास पटा पारशत प्रेम सागर मिश्वा ने का ततकाल अंटिपीसी प्रबंदन कराएं जले के अंटिपीसी विंद्याचल का ऐसा राख पाइप जैनगर जुआडी मोल के पास पटा जहां सेड़कों पर मलवा बह रहा है वाच अटिपीसी विंद्याचल की प्रबंदन को पूर्वा में पत्र दे कर अफगत कराया था और कई बार अनुरोद किया था कि राख की पाइप के उपर आइटेंशन लाइट लगी हुई है जो अत्यदिक खतरनाक है इसलिए इस पाइप का में इंटेंशन कराये हम लोगों के साथ अत्याचार ना करे उनका कहना है कि हमने कई बार अनुरोद किया लेकिन आटिपीसी विंद्याचल को सुनने के लिए तयार नहीं है आटिपीसी प्रबंदन हम लोगों के उपर गोरत्याचार कर रही है पारशत प्रेमसागर मिश्रा ने कहा कि जुवाड़ी जैनकर गाव के आसपास पाइप है वो बार बार फट जाती है और इसका राग गाव में उड़कर जाता है लेकिन अटिपीसी विंद्याचल प्रबंदन इसकी कोई सुथ नहीं ले रहा नाई राग को साफ कराया जाता है अटिपीसी विंद्याचल के एस राग से आसपास की ग्रामिन परिशान हो रहे है पारशत प्रेम सागर मिश्रा ने का ठोर श्रब्दों में कहा कि अटिपीसी विंद्याचल के जमधार अधिकारी इस गटना को संग्याण में लेकर इस जरजर एस सराखर पाइप को ततकाली मेंटेनिंस करा है कोई भी घटना दूर घटना हो सकती है लेकिस कोई सूध लेने वाले एंटिपीसी के अधिकारी नहीं है मैं कहते कहते ठक या आखिरे क्यों इस तरह से यहां क्या स्थाई लोगों के साथ मेत्याचार कर रहे हैं यहां कि जनता पुरी राखवूर के पुरा धरो में जा रही है जल प्रभावित हो रहा है खाना खाने बैटे लोगों का खाने में पढ़ जा रहा है राख इतनी भी सहली है कि उसके खाते हो और बीमार हो जाते है इसके बारे हम जितना भी कम कहें NTPC के लिए वो आफ कम होगा क्योंकि मैंने करके ठक चेग मानेंगे समय ही पताएगा जो आने वाला पहले भी गया था उन्होंने कहा था कि मैं गाड़ी भेक्टर के जुवाय सूर रही उसको हटवा दूँगा हटवाने की तो बात लाखों को सो दूर है यह सामने है यह आप देख सकते हैं मुझे बहुत ज्यादा पतानी का उसकता नहीं है सामने एक दम भी गरा है कि क्या हो रहा है